यहाँ पर इस फिगर में आप जो देख रहे हैं ये स्ट्रक्चर, ये Sodium Chloride है, NaCl। ये जो है ये इंडिकेट कर रहा है सोडियम आयन को, Na प्लस, और ये येलो कलर का स्फीयर जो है ये क्लोरीन आयन को, Cl माइनस आयन को इंडिकेट कर रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ionic solids के बारे में बात करेंगे। क्लास ट्वेल्थ के लिए Chemistry का चैप्टर The Solid State से ये टॉपिक है। इससे पहले हमने मॉलिक्यूलर सॉलिड्स पे बात किया था। अब चलिए शुरू करते हैं ionic solids. तो जैसे कि हम बात कर रहे थे Sodium Chloride, ये एक आयनिक सॉलिड है क्योंकि Sodium Chloride बनता है सोडियम आयन और क्लोरीन आयन से। तो दोनों आयन हैं, देखें दोनों आयन जुड़कर ये बनाता है ये सॉलिड, जिसे कि ऑब्वियसली हम कहेंगे ionic solids. तो यहाँ पर जो जुड़ के बॉन्ड बन रहा है, सॉलिड बन रहा है, मतलब एक स्ट्रांग बॉन्ड काम कर रहा है इनके बीच। ये जो बॉन्ड बन रहा है ये बॉन्ड electrostatic अट्रैक्शन के कारण होता है और उस फोर्स को coulombic फोर्स कहा जाता है। तो चलिए सबसे पहला पॉइंट तो ये है ionic solids के लिए कि जो बॉन्ड्स यहाँ पर बनता है अलग-अलग आयंस के बीच, वो electrostatic अट्रैक्शन के कारण होता है, electrostatic फोर्स के कारण होता है, जिसे कि coulombic फोर्स कहा जाता है। coulombic, coulombic फोर्स, क्योंकि electrostatic फोर्स को मेजर करने के लिए जो लॉ है वो है कूलॉम्ब्स लॉ, इसीलिए electrostatic फोर्सेस को coulombic फोर्स भी कहा जाता है। तो यहाँ पर जो बॉन्ड है, जो फोर्स काम कर रहा है, इनको बांधे रखने के लिए, सॉलिड बनाने के लिए ऑब्वियसली स्ट्रॉन्ग बॉन्ड की ज़रूरत है, वो बॉन्ड है coulombic force, electrostatic attraction. Well, चूंकि ये जो बॉन्ड्स है आयंस के बीच, ये बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है, इसीलिए ये सॉलिड्स जो है, ये सॉलिड्स बहुत ही हार्ड होता है। These solids are hard. क्यों हार्ड होता है? क्योंकि इनके बीच का जो बॉन्ड होता है ये बहुत स्ट्रांग बॉन्ड होता है। उस स्ट्रांग बॉन्ड के कारण ये जो क्रिस्टल है, इस क्रिस्टल का एक लेयर दूसरे लेयर पे स्लाइड नहीं कर पाता है, जिसके कारण कि इसमें हार्डनेस आता है। वेल, नेक्स्ट वीडियो में जब हम मेटालिक सॉलिड्स के बारे में बात करेंगे, वहाँ पर देखेंगे कि मेटल्स क्यों रिलेटिवली इससे ज़्यादा सॉफ्ट होता है, क्यों मैलिएबल होता है, डक्टाइल होता है, तब जाके ये और बेहतर समझ में आएगा कि इस तरह के सॉलिड्स, ionic solids हार्ड क्यों होता है। वेल, तो हम बात कर रहे थे कि ये सॉलिड्स जो है, ये सॉलिड बहुत हार्ड होता है और साथ ही साथ ये brittle भी होता है, ये बहुत जल्दी टूट जाता है, brittle भंगूर होता है। सो, ये brittle भी होता है।
तो जैसे हम बात कर रहे थे कि इनके बीच, पार्टिकल्स के बीच, आयंस के बीच का जो फोर्स है, ये फोर्स या बॉन्ड जो है बहुत स्ट्रांग बॉन्ड है, और बहुत स्ट्रांग बॉन्ड होने के कारण इसका मेल्टिंग पॉइंट और boiling point बहुत हाई होता है। देखिए मेल्टिंग पॉइंट क्या इंडिकेट करेगा, वो टेम्परेचर जिस टेम्परेचर में ये जो बॉन्ड है जो इसे बांधे रख रहा है आयन को और सॉलिड बना के रख रहा है, वो बॉन्ड टूट जाए और ये आयन्स अलग-अलग हो जाए, एक दूसरे के ऊपर ये स्लाइड करके ये अपना पोजीशन को चेंज करके इधर उधर मूव कर सके, तो वो लिक्विड हो गया। और ज़्यादा उसे हीट एनर्जी प्रोवाइड करे, उन पार्टिकल्स के पास और ज़्यादा हीट एनर्जी आ जाए, दैट मीन एनर्जी आ जाए, वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो और वो बहुत फास्ट मूव करे और एक दूसरे के इफेक्ट से दूर चला जाए और बिल्कुल इंडिपेंडेंटली वो मूव करने लगे, तो उस समय हम उसे गैस कहते हैं। और जिस टेम्परेचर में लिक्विड गैस में कन्वर्ट होता है वही boiling point है। तो बॉन्ड जब स्ट्रांग होता है उस समय boiling point और मेल्टिंग पॉइंट ऑब्वियसली हाई होना होगा, क्योंकि उस बॉन्ड को तोड़ने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए होता है। तो थर्ड पॉइंट जो है इस तरह के सॉलिड्स, ionic solids का, वो है high melting point, high melting point, melting point and high boiling point, high melting point and boiling point. चलिए एक एग्जांपल देखते हैं। Sodium Chloride का ही मेल्टिंग पॉइंट और boiling point देख लेते हैं। साथ ही साथ कैल्शियम क्लोराइड, मैं यहां लिख दूं, साथ ही साथ कैल्शियम क्लोराइड ये भी आयनिक सॉलिड होगा। Calcium ion C A two plus और सी एल माइनस आयन से बना हुआ सॉलिड, सो ये भी एक आयनिक सॉलिड होगा। इन दोनों का मेल्टिंग पॉइंट और boiling point देख लेते हैं। ऑब्वियसली कैल्शियम क्लोराइड का स्ट्रक्चर ऐसा नहीं होगा, वो स्ट्रक्चर आप सर्च कर लीजिए इंटरनेट पे कि स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, ये आपका, आप मान लें आपका होमवर्क है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दोनों का मेल्टिंग पॉइंट और boiling point देखते हैं। मेल्टिंग पॉइंट और boiling point दोनों का देखते हैं। सबसे पहले Sodium Chloride NaCl, NaCl और calcium chloride CaCl2। Sodium chloride का मेल्टिंग पॉइंट होता है 801, 801 डिग्री सेल्सियस, बहुत हाई है। कैल्शियम क्लोराइड का मेल्टिंग पॉइंट होता है 772 डिग्री सेल्सियस। आप कंपेयर करें ना पानी के साथ, पानी का जो मेल्टिंग पॉइंट है कितना होता है, 0 डिग्री सेल्सियस, तो उसके साथ कंपेयर करें आप समझ जाएंगे कि इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना हाई है। Boiling point NaCl का ये होता है 1465 डिग्री सेल्सियस। पानी का boiling point कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस। वेल, और कैल्शियम क्लोराइड का boiling point होता है 1535 डिग्री सेल्सियस। तो देखिए ये जो ionic solids है इनका मेल्टिंग पॉइंट और boiling पॉइंट बहुत हाई होता है। अब सवाल ये है कि क्या इस तरह का सॉलिड्स ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है या नहीं? वेल, आप सोचे इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए क्या चाहिए होगा? चार्ज चाहिए होगा जो कि फ्लो कर सके। दो चीजें चाहिए, एक तो चार्ज चाहिए और दूसरा फ्लो करना का, वो फ्लो करने की एबिलिटी चाहिए। यहाँ पर चार्ज तो अवेलेबल है क्योंकि पूरा का पूरा क्रिस्टल जो है ये आयन से ही बना हुआ है, sodium ion chlorine ion, sodium ion chlorine ion. लेकिन क्या वो चार्ज मूव कर सकता है? नहीं कर सकता है क्योंकि ये स्ट्रांगली बाउंड है। तो इस तरह का सॉलिड्स जो है भले ही चार्ज्ड पार्टिकल से बना हुआ हो लेकिन ये कंडक्टर नहीं होता है, ये इंसुलेटर होता है। ये इंसुलेटर होता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर पाता है। लेकिन अगर इनके बीच का ये बॉन्ड समहाउ टूट जाए, कैसे टूट सकता है? अगर हम इसे मेल्ट कर दे तो फिर ये आयंस जो है, ये आयंस मूव कर सकता है। ये आयंस अपने मीन पोजीशन जो है सॉलिड में जो इसका मीन पोजीशन है उसको छोड़ के ये मूव कर सकता है इधर उधर, तो उस समय ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है। सो यहाँ स्पेशल मेंशन, यहाँ पर स्पेशल मेंशन कि कंडक्ट तो कर सकता है लेकिन कब कर सकता है? But, but conducts, conducts electricity, इस तरह का सॉलिड जो है, but these solids conduct electricity, electricity कब करेगा? इलेक्ट्रिसिटी कब करेगा? जब molten state में हो, इन molten state, पिघला हुआ स्टेट में, दैट मीन लिक्विड स्टेट में, इन molten state. और साथ ही साथ अगर इसे डिसॉल्व करवाया जाए, मान ले पानी में आपने डाल दिया, सो पानी में डालते साथ क्या होता है कि पानी के जो मॉलिक्यूल्स है वो पोलर होने के कारण, वो पोलर होता है तो उसके पास इलेक्ट्रिक फील्ड वो बनाता है, उस इलेक्ट्रिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आके ये बॉन्ड्स जो है वो टूट जाता है। पॉजिटिव चार्ज एक तरफ चला जाता है, नेगेटिव चार्ज दूसरे तरफ चला जाता है, क्योंकि पानी पोलर है। पानी के एक तरफ नेगेटिव चार्ज होता है, पार्शियल नेगेटिव चार्ज, और दूसरे तरफ पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है। ऑक्सीजन में पार्शियल नेगेटिव चार्ज और हाइड्रोजन में पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है। ये पानी का मॉलिक्यूल ऑक्सीजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, चूंकि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को ये अपने तरफ खींचता है, इसमें पार्शियल नेगेटिव चार्ज और हाइड्रोजन के तरफ पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, जिसके कारण ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करता है अपने आसपास। उस फील्ड के इन्फ्लुएंस में आके ये पॉजिटिव चार्ज जो है, सोडियम आयन जो है, ये इस रीजन में आ जाता है और क्लोरीन आयन जो है ये पॉजिटिव रीजन में आ जाता है, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट करता है और नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है। वेल, अब देखिए अगर हम इसे डिसॉल्व करवाएं, डिसॉल्व करने से polar liquid में डिसॉल्व करवाएं तो उस समय ये टूट जाता है, अलग-अलग हो जाता है आयंस, और तब भी चूंकि आयन अलग-अलग हो गया, पॉजिटिव आयन नेगेटिव आयन अलग-अलग हो गया और लिक्विड में वो फ्लो कर सकता है, सो डिसॉल्व्ड स्टेट में भी वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है। So conduct, these solids conduct electricity in molten state and in dissolved state, in dissolved state. So इन दो तरह के सिचुएशन में ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगले वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, यहाँ क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो I hope कि अगले वीडियो में ज़रूर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।